कि इसे बापचित आपका है कि नहीं है बड़ी बभू है इच्छा है तो चलिया आशे बाद मिलेगी इस पर चांच होगी जो भी जोशी पाये जाएंगे उनके उपर कारवादी होगी है राजी सरकार को प्राइटी से पहले करनी चाहिए और राजी सरकार अक्षम हो तब तो कोई एजन्सी है लेकिन जब आप बता रहे तो हमें इस बात को पहले गवर्ण करना होगा कि कैसे इडी जाज कर रही है य क्या लगता है इडी जब द्रस्ति इंसी जो पर जारखन के सब्जेक्ट पर राज्य सब्जेक्ट उस पर जाज करें हमें नहीं लगता कि उनकी मनसा साफ होगी है अगर भारत सकार के इशारे पर उनके राजितिक दबाव में तो जाच होगी है जाच निश्पक्ष हो जो दो भी एजेंसिका इंदर जो भाइसा रफ परियोग किया देश्कों लेकर विदाएट जो मर्यादित परियोग किया है यह दिकी चीजें कुछ फिसल सकती है लेकिन अद्धियर जी ने जो मर्यादित सब्दूस को इस पर चर्चा करना उचितनी नहीं मंध्री मंडल का वि जो भी बने अच्छे से काम करें मिल्के काम करें राजी की लिए वारी के साथ हम विधायक हैं आगे भी विधायक रहेंगे जिसकी गैरंटी है उसकी बात कर सकता हो जिसकी कि बाद करना थोड़ी कालपनी वार बावर क्या है वार का नाम लिखर अपनी सामिया को शुपाने के लिए जैसी बनते हैं तुमान हिंदु समाज जान रहा है उनका असली कौन है नकली कौन है ठीक है भगवान राम का असिरवाद हमें है हम लोग गलत नहीं किये हैं याद रुखिएगा भगवान शिर राम का असिरवाद से ही चमपे स्वरेन मुख्यमंत्री बने हैं और देखें जिस प्रकार भाजपा और ये इसकी प्रहामंत्री मोदी जी उस्वरा ले रहे हैं मंदीर का अस्थापित करवा दिये हम लोग तो मैंने कहा सदन में मुझे मुझे मुका नहीं दिया गया बहुत बड़े हैं भाजपा की लोग या मोदी जी तो गरीब को पैसा लेके भागा गया उसको लाके आप अस्थापित करते देश में यही सब्सक्राइब हमें है कि राज आजिवासि के लिए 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 अग्रीजों के तरह है यह अग्रेज के पार्ट है अग्रेजों ने जिस तरह से परवाद किया इसे भाजपा का अचन वही है इस परका अग्रेजों ने हमें मारा हमाई लोग को मारा आजपा अधिवासियों के मार रही है हमाई लोग को यही है